हेलो आज क्लास में एक्सरसाइज 11.2 के क्वेश्चन में फर्स्ट डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हमारा गिवन क्वेश्चन है construct a triangle ABC in which BC equals to 7 centimetre, angle B equals to 75 degree and AB plus AC equals to 13 centimetre. इस क्वेश्चन में आपको एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करके दिखाना है और यहाँ पे आपको कुछ वैल्यूज गिवन है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम लोग इस ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करेंगे। देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सबसे पहले आपको ये दिया गया है कि आपका जो ट्रायंगल का बेस होगा यानी कि जो BC है उसकी लेंथ है आपको 7 सेंटीमीटर ये आपको दे रखी है। तो सबसे पहले आप स्केल का यूज़ करते हुए इस ट्रायंगल का बेस बना लीजिए। देखिए कुछ ऐसे, इस बेस का कुछ नाम दे दीजिए BC। ये आपको वैसे दे रखा है, नाम देने की ज़रूरत नहीं है, आपको क्वेश्चन में ही दे रखा है। अब आपको क्या करना है, इस B पॉइंट पे 75 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम लोग प्रोटेक्टर का यूज़ करेंगे या फिर कंपास का यूज़ करेंगे। तो मैं अगर रिकमेंड करूँगा आप लोगों को कि आप कंपास का ही यूज़ करें, क्योंकि आप लोग एक उच्ची क्लास में आ चुके हैं तो यहाँ पे प्रोटेक्टर का यूज़ करना सही नहीं रहेगा, तो आप कंपास का ही यूज़ करिएगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को 75 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना आता होगा। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट बी पॉइंट पे एक 75 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट कर देता हूँ। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे अभी 75 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करा है कंपास के यूज से, कुछ नहीं करा है मैंने, 60 डिग्री के और 90 डिग्री का एंगल को बाइसेक्ट कर दिया तो हमारा 75 डिग्री का एंगल आ चुका है बी पॉइंट पर। अब थर्ड स्टेप में हमें क्या करना होगा कि हमें 13 सेंटीमीटर की लेंथ लेनी होगी अपने कंपास में। कितनी? 13 सेंटीमीटर की। कुछ इस तरह से आप लोग देख सकते हैं, मतलब यहाँ पेंसिल से लेके इस कंपास के निडल की जो लेंथ है ये 13 सेंटीमीटर है। आप स्केल का यूज़ करके इस लेंथ को लीजिएगा। आपको क्या करना है, इस कंपास के निडल को बी पॉइंट पे रखना है और एक आर्क यहाँ पे लगानी है टॉप पे। जैसे कि मैं आपको अगर यहाँ पे दिखाऊँ थोड़ा सा, देखिए मैंने यहाँ पे किया कम कंपास के निडल को रखा बी पॉइंट पे, फिर उसके बाद एक आर्क आप यहाँ लगा दीजिए कुछ इस तरह से। अब स्केल के यूज से आप बी पॉइंट को इस आर्क से टच कर दीजिए, देखिए कुछ ऐसे। ये जो आपकी लाइन थी कौन सी लाइन थी, 75 डिग्री के एंगल पे जो इंक्लाइन हो रखी थी, क्योंकि यहीं से हमारा 75 डिग्री का एंगल बना था। और यहाँ पे इस पॉइंट का आप कुछ नाम दे दीजिए, मैं इसे डी कह देता हूँ। ओके, अब आपको क्या करना है, डी को सी से ज्वाइन करना होगा। ये देखिए जो आपका डी पॉइंट है उसको ऐसे कुछ इस तरह से ये आपने ज्वाइन कर दिया डी को सी से। अब आपको डी सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। ये जो आपकी जो साइड आई है इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, और परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाने के लिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि आप जो अपनी कंपास में लेंथ लेंगे वो इस लाइन की मतलब इस साइड के हाफ से ज़्यादा लेंगे। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने अपने कंपास की लेंथ जो ली है इसके हाफ से ज़्यादा ली है, याद रखिएगा, तभी वो आर्क्स जो है आपके इंटरसेक्ट करेंगी। देखिए एक बार सी पॉइंट पर रख के एक आर्क लगा दीजिए, फिर वैसे ही यहाँ पे लगा दीजिए एक आर्क, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। अब एक बार आप डी पॉइंट पर रख के ये आर्क लगा दीजिए, ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरसेक्ट कर रही हैं, ऐसे ही यहाँ पे भी देखिए ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट कर गई। अब इसे आप ज्वाइन कर दीजिए कुछ इस तरह से। तो अब इससे हुआ क्या कि ये जो आपकी डीसी साइड थी ये इंटरसेक्ट हो चुकी है। इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का अगर आप नाम देना चाहिए तो दे दीजिए, मैं यहाँ से एल एम कह देता हूँ, एल एम। और जिस पॉइंट पे इसने बी डी को टच किया है इसका नाम आप ए दे दीजिए। और हम लोग बिल्कुल अपने लास्ट स्टेप पे, बस अब कुछ नहीं करना है, हमें बस ए और सी को ज्वाइन कर देना है कुछ इस तरह से। तो ये जो आ गया आपका, अब आया ट्राइंगल ए बी सी, यही आपका रिक्वायर्ड ट्राइंगल है। देखिए चेक कर लेते हैं, आपका एंगल बी कितना होना चाहिए था, 75 डिग्री। हम लोगों ने पहले से ही 75 डिग्री कंस्ट्रक्ट करके ले गए थे। साथ में ए बी प्लस ए सी आपका क्या आना चाहिए था, 13 सेंटीमीटर। अगर आप यहाँ से स्केल से चेक करेंगे तो ये 5.5 आएगा आपका ए बी, और इसको अगर आप चेक करेंगे तो ये 7.5 आएगा। तो इन दोनों को 5.5 प्लस 7.5 कितना बनेगा, 13 सेंटीमीटर। तो ये हमारा यहाँ पे चेक हो गया कि हाँ हमारा जो ट्राइंगल ए बी सी आया है ये बिल्कुल करेक्ट है। आप लोग जब कंस्ट्रक्ट करेंगे तो एक बार आप भी चेक कर लीजिएगा कि इन दोनों साइड्स का सम, अ, जो 13 सेंटीमीटर है ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। अब इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं। देखिए ये हो जाएंगे आपके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। सबसे पहले स्टेप में हम लोगों ने बीसी बनाई थी 7 सेंटीमीटर की, draw line segment BC equals to 7 centimetre. Second step में हम लोगों ने क्या किया था, at B draw angle C B X equals to 75 degree. हम लोगों ने बी पॉइंट पर एक एंगल ड्रॉ करा था, कौन सा, 75 डिग्री का। यहाँ पे सी बी और एक्स पॉइंट आपका कहीं ऊपर जाके मिलेगा, वो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं करा, आप लोग करना चाहे तो कर सकते हैं। थर्ड स्टेप में हम लोगों ने क्या करा था कि जो बी डी थी इसकी एक आर्क लगा दी थी, या फिर कह सकते हैं, अ, कट कर दिया था उतना पार्ट हम लोगों ने, कितना, 13 सेंटीमीटर का। उसके बाद ज्वाइन डी सी, हम लोगों ने डी सी को ज्वाइन करा। नेक्स्ट स्टेप में क्या किया, हम लोगों ने डी सी का ही परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया। तो आप स्टेप देख सकते हैं, draw the perpendicular bisector L M of C D which intersect B D at A, जिसने बी डी को कहाँ इंटरसेक्ट किया था, ए पॉइंट पर। फिर लास्ट स्टेप था हमारा ए सी को ज्वाइन करना।
यहाँ मैंने मेंशन कर रखा है। Then A B C is the required triangle. तो ये हो जाएंगे आपके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। आप लोग इसको एक बार यहाँ से एक रेफरेंस ले सकते हैं, इसे रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग अपनी लैंग्वेज में जैसा आपको समझ में आया आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो बस आप यहाँ से एक रेफरेंस ले लीजिएगा। तो इसी के साथ आपके क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। I hope आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। Please share this lecture to classmates and make sure to subscribe this channel. Thanks for watching. Jai Hind.